अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम जीके पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप अपनी बुक देख लीजिए, जनरल नॉलेज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका कंटेंट देख लेते हैं, ठीक है। आपके कंटेंट में पीए फर्स्ट का सिलेबस क्या है या इसका कंटेंट है क्या, तो कंटेंट ओपन करिए और यहाँ देखते हैं पीए फर्स्ट में आपके कितने चैप्टर हैं। टोटल 17 चैप्टर हैं, ठीक है। टोटल कितने चैप्टर हैं आपके पीए फर्स्ट में? 17 चैप्टर, जिसमें हम पार्ट फर्स्ट यहाँ कंप्लीट कर चुके हैं, पार्ट टू कंप्लीट कर चुके हैं, पार्ट थ्री कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर थर्टीन तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज हमें करना है Part 4, हमारा लास्ट होगा ये, ठीक है। तो हमारा क्या है पहला, our pride, chapter 14 more to know, fair and festival, फिर फोबियाज। ये चार चैप्टर हमें करने हैं, 14, 15, 16 एंड 17। तो सबसे पहले चैप्टर नंबर 14 ओपन करिए, पेज नंबर 19। पेज नंबर 19, our pride, यानी हमारा प्राइड। तो प्राइड को मतलब डिफरेंट डिफरेंट होता है, घमंड, आत्म या हमारा आत्मविश्वास, डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग आते हैं, ठीक है। और प्राउड मतलब ये भी कहते हैं कि प्राउड फील कर रहे हैं हम, अवर प्राइड, ठीक है, हमारा प्राइड। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्या लिखेंगे आप टॉप पर, पहले Part 4, डेट यहाँ पर मेंशन करेंगे उस दिन की जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी। टिक द करेक्ट ऑप्शंस, अब यहाँ कुछ करेक्ट, टिक द करेक्ट दिए हैं, हमें उसे टिक करना है। फर्स्ट क्या है, when was the national flag presented to the nations. जो नेशनल फ्लैग था वो नेशंस में कब प्रेजेंट किया गया, मतलब कब लाया गया या उसे कब प्रेजेंट किया गया। तो कब किया गया, 14 अगस्त 1947। 1947 14 अगस्त को नेशनल फ्लैग को हमारे नेशंस को प्रेजेंट किया गया, ठीक है। तो यहाँ पर इस पर आप फर्स्ट पर ए पर टिक कर दिए। सेकंड क्या है, who raise the slogan Delhi चलो। जो स्लोगन था, जो नारा था दिल्ली चलो का, वो किसने दिया था? सुभाष, सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। किसने दिया था दिल्ली चलो का नारा? सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। तो यहाँ पर ए पर आप टिक कर दिए। थर्ड क्या है हमारा, when was the design of the national flag adopted by the constituent assembly. जो नेशनल फ्लैग है हमारा, जो हमारा ये तिरंगा है, इसका जो डिज़ाइन है वो कब, कब एडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के ज़रिए। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इसे कब एडॉप्ट कर लिया, कब अपना लिया, कब अपनाया था इसे? 22 जुलाई 1947 को इसे अपना लिया, ठीक है। 14 अगस्त 1947 में दिखाया गया, प्रेजेंट किया गया कि हमारा नेशनल फ्लैग ऐसा होना चाहिए, ऐसा है हमारा नेशनल फ्लैग, ऐसा बनना चाहिए। फिर 22 जुलाई 1947 में उसे एडॉप्ट कर लिया गया, मतलब अपना लिया गया कि हाँ यही हमारा नेशनल फ्लैग होगा। What is the playing time of full version of the national anthem.
अब जो हमारा नेशनल एंथम है उसे, उसका प्लेइंग टाइम क्या है, मतलब उसका चलने का या उसका गाने का या उसका बजने का जो प्लेइंग टाइम है वो कितना है, 52 सेकेंड्स। कम से कम 52 सेकेंड्स होने चाहिए, उससे कम नहीं हो सकते, ठीक है। नेशनल एंथम जो है हमारा वो कम से कम 52 सेकंड के अंदर ही ख़त्म हो सकता है, उससे कम टाइम नहीं लेना चाहिए। तो क्या होगा हमारा playing time 52 second. What is the ratio of the width of the national flag to its length? Ratio कहते हैं डिवीज़न एक तरह से, ठीक है। तो नेशनल फ्लैग का जो चौड़ाई है और उसकी लंबाई है उसकी आपस में वो क्या है, रेशियो। तो उसकी लेंथ और ब-, अ, उसकी ब्रेथ को डिवाइड कर देंगे तो कितना आएगा, थ्री बाई टू, जिसे हम कहते हैं रेशियो के फॉर्म में थ्री इज टू टू, ठीक है। तो हमारा क्या हो गया, थ्री इज टू टू हमारा क्या हो गया, नेशनल फ्लैग का और उसकी विड्थ से उसकी लेंथ का क्या हो गया, रेशियो। सिक्स है हमारा, when was the state emblem adopted. जो हमारा स्टेट एम्बलम है वो कब एडॉप्ट किया गया था, कब अपनाया गया था, 26 जनवरी 1950 में, ठीक है। 26 जनवरी 1950 में हमारा नेशनल स्टेट एम्बलम क्या हुआ था, एडॉप्ट किया गया था। सेवेंथ क्या है हमारा, what does our national animal the tiger symbolise. जो हमारा नेशनल एनिमल टाइगर है उससे क्या सिंबलाइज होता है, वो क्या सिंबल देता है, ठीक है। तो वो क्या सिंबल देता है, पावर। हमारा जो नेशनल एनिमल टाइगर है उससे क्या स-, सीख मिल-, उससे क्या हमें शो करता करा जाता है, पावर, ठीक है, ताकत। एट्थ क्या है हमारा, when was the Jana Gana Mana adopted as the national anthem of India by the constituent assembly. जो हमारा नेशनल एंथम जनगण मन है हम पढ़ते हैं तो वो कब एडॉप्ट किया गया था, कब अपनाया गया था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कब कहा था हाँ ठीक है यही हमारा क्या होगा, नेशनल एंथम होगा। तो कब अपनाया गया था इसे, 24 जनवरी 1950 में मान लिया गया था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इसे अडॉप्ट कर लिया था एज अ नेशनल एंथम, मतलब कि हमारा नेशनल एंथम होगा कब, 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950। नेक्स्ट पेज ओपन करिए, page number 20, more to know an activity, मतलब ये एक तरह की एक्टिविटी है, बस इसे रीड करना है और समझना है। यहाँ पर भी Part 4, यहाँ पर भी डेट उसी दिन की जितनी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी। फर्स्ट क्या है हमारा, first point, the oldest known repair surgery dates back to 49 BC. जो सबसे पहली, सबसे पुरानी, सबसे ओल्डेस्ट जो सर्जरी हुई थी वो कब हुई थी, अगर हम पुराने ज़माने में जाएं 49 बीसी के ज़माने में तब हुई थी। व्हेन हिंदू सर्जियन शुरू-, सुश्रुता तब क्या हुआ था, वहाँ के हिंदू सर्जियन थे एक, क्या नाम था उनका, Sushruta, carried out the operation to treat. उन्होंने एक ऑपरेशन किया था किस चीज़ का, to treat intestinal perforation and obstructions by joining together the damage parts of the intestine after cutting into the abdomen. इन्होंने इस जो इस इंटेस्टाइनल परफॉर्मेंस किया, मतलब परफॉर्मेंस कहते हैं वेद या मूव या फेस या पंचर, तो इंटेस्टाइनल में एक तरह का पंचर जोड़ा, मतलब क्या किया उसमें, एंड ऑब्स्ट्रक्शंस, ऑब्स्ट्रक्शन कहते हैं बाधा, ऑब्स्टेकल, और उसमें एक बाधा करी, एंड ऑब्स्ट्रक्शन मतलब उसमें रेजिस्टेंस किया, मतलब उसमें रुकाव किया। परफोरेशंस जो है वेद को भी कहते हैं, माउथ को भी कहते हैं, या छेद को कहते हैं। तो उन्होंने क्या किया, इंटेस्टाइनल छेद का या ऑपरेशन किया और उसमें बाधा लाई। कैसे लाई बाधा, मतलब उसमें रुकाव किया, उन्होंने रोका उसे, कैसे, by joining together the damage part of the intestine after cutting into the abdomen. पेट में, एब्डोमन में कट करके उन दोनों जो डैमेज पार्ट था इंटेस्टाइन का, इंटेस्टाइन का जो डैमेज पार्ट था उसे ज्वाइन करा उन्होंने, ऑपरेशन के ज़रिए जोड़ा, जिसमें छेद हो गया था या मुंह खुल गया था, माउथ ओपन हो गया था, यानी परफोरेशन हो गया था। He place the freshly cut head of giant black ants on the edges of the opposite section to the segment. और जहाँ पर कट लगाया था उन्होंने वहाँ पर क्या किया, जो हिस्सा जहाँ पर ऑपरेशन किया था वहाँ पर जायंट ब्लैक आंट्स, ये ब्लैक है, ठीक है, B L A C K, black ants, काले जो चींटे होते हैं, ठीक है, जो आंट्स होते हैं, उनके हेड को, उनके सर को ताज़ा काट कर क्या किया, वहाँ पर लगाया। क्यों, किस जगह पर लगाया, जहाँ पर उन्होंने कट लगाया था, उन दोनों अपोजिट सेक्शन में, उस सेगमेंट में उसे लगाया। क्यों लगाया, demonstrating the knowledge of the antiseptic properties of the formic acid that is secreted by the ant head. उन्होंने क्या डेमोन्स्ट्रेट किया यहाँ से, ये शो किया यहाँ पर कि जो आंट का हेड होता है या आंट जो होता है उसके अंदर फॉर्मिक एसिड होता है, और फॉर्मिक एसिड क्या है हमारा, एक एंटीसेप्टिक है, जो कि एंटीसेप्टिक के तौर पर क्या होता है, यूज़ करा उन्होंने वहाँ पर, एंटीसेप्टिक के तौर पर यूज़ होता है फॉर्मिक एसिड, जो कि आंट के हेड में ही, सर में ही निकलता है, इसलिए उन्होंने आंट को, आंट के हेड ताज़ा ताज़ा उनके सर तोड़े और उसे वहाँ पर ज़ख्म पर लगाए। तो इससे ये पता चला कि उन्हें उस ज़माने में भी एंटीसेप्टिक की प्रॉपर्टीज़, खासियत के बारे में पता था। तो वही बता रहे हैं कि मोर टू नो, कि और भी समझो, और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पुराने ज़माने में होती थी और हमें जिसकी अब खबर हुई है, एंटीसेप्टिक क्या है, एंटीबायोटिक क्या है, अब पढ़ लें हम लोग, मगर इन लोगों को पहले से पता था। फर्स्ट क्लास क्या है इसका, the first reservoir and dam for irrigation was constructed in Saurashtra India. जो फर्स्ट पहला रिजर्वायर था या डैम था जो इरिगेशन के लिए बनाया गया था, वो जो है सौराष्ट्र में बनाया गया था, इंडिया के अंदर। इंडिया में जो सौराष्ट्र जगह है वहाँ पर सबसे पहला रिजर्वायर या डैम कह लिए उसे, वो बनाया गया था किसके लिए, इरिगेशन के लिए, खेती बाड़ी के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा Arabic numbers are not Arabic. जो अरबिक नंबर मानते हैं हम वो असल में अरबिक नहीं है। The Arabic in turn obtain the system from the Hindus around the middle of the eight century. बल्कि उल्टा अगर देखा जाए तो अरबिक सिस्टम जो है नंबरिंग का, जो अरबिक है उस लैंग्वेज में जो नंबरिंग की जाती है, उल्टा उसने जो है हिंदू सिस्टम से लिया है अरबिक, आई मीन जो अरबिक हम लोग कहते हैं कि हमारे जो हम नंबरिंग करते हैं, हम जो नंबर लिखते हैं वो अरबिक सिस्टम है हमारा, मतलब अरबिक से होना चाहिए अरबिक सिस्टम नाम है तो, मगर उल्टा अरबिक नहीं है वो। हम जो लिखते हैं वो अरबिक उसका नाम है मगर अरबिक सिस्टम से लिया नहीं गया, उसके बजाय अरबिक सिस्टम में जो नंबरिंग की जाती है, जो मतलब जो अरबी में अरब की जाती है नंबरिंग, या अरबी वालों ने जो नंबरिंग ली है वो उल्टा हिंदूज सिस्टम से ली है, ठीक है। Around the middle of eight century, कब? आठ सेंचुरी के बीच की बात है ये। The new system in the year 495, ये किसने दिया था? Aryabhata first describe the new system in year 499। 499 में, कौन से साल में? 499 जब साल था हमारा, तब आर्यभट्ट जो थे उन्होंने पहली बार डिस्क्राइब किया था, बताया था कि गिनती गिनने का या सिस्टम का जो हमारा तरीका था, न्यू सिस्टम बताया था उन्होंने काउंटिंग का या नंबरिंग का। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारा fourth, India is the birth place of chess. India क्या है? बर्थ प्लेस है चेस का, मतलब यहीं पर जन्म लिया है चेस ने। जन्म लेने से मतलब यहीं पर ये गेम बनाया गया है, इंडिया का अपना गेम है चेस, ठीक है, यहीं डेवलप हुआ है, यहीं पर इसकी बर्थ प्लेस है, यही इसकी बर्थ प्लेस है। In Sanskrit it is called as Chaturanga या चतुरंग। इसे संस्कृत में हम क्या कहते हैं? चतुरंग कहते हैं। Meaning four member of any army, जिसका मतलब होता है असलियत में चतुरंगा का मीनिंग होता है चार मेंबर किसी आर्मी के, आर्मी के कोई चार member, which are most likely, जो कि ज़्यादा तौर पर किसे कहा जाता है? एलिफेंट को, हॉर्स को, चैरियट्स को एंड फुट सोल्जर्स को, इन्हें कहा जाता है, ठीक है। चतुरंगा जो है इन्हीं चार मेंबर को मेनली कहा जाता है। It is also known as shatranj, और इसे हम किस नाम से और जानते हैं? शतरंज। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, लास्ट पॉइंट हमारा क्या है? Brihadeeswara temple is the first temple in the world made of granite. जो बृहदेश्वरा टेम्पल है हमारा, वो दुनिया का पहला ऐसा टेम्पल है जो कि ग्रेनाइट पत्थर से बनाया गया था। It is located in Thanjavur Tamil Nadu, और ये कहाँ पर है? तमिलनाडु के अंदर तंजावुर में है, इंडिया के अंदर मतलब। It shikhara the top most part, इसकी जो शिकारा है, जो इसकी सबसे ऊपर की टॉप मोस्ट पार्ट है, मतलब जो उसकी मीनार है ये कह लिए, जो उसका सबसे ऊपर का हिस्सा है जिसे हम शिकारा के नाम से जाना जाता है, ऊपर का हिस्सा, ये क्या है? The top most part is made from a single 80 ton piece of granite. वो 80 टन के सिंगल एक ही टुकड़े का 80 टन का एक पत्थर उससे बना हुआ है शिकारा, यानी उसका जो ऊपर वाला टॉप मोस्ट पार्ट है, मतलब उसके टुकड़े ला ला के नहीं लगाए गए होंगे, 80 टन का पूरा यहाँ पर रखा गया होगा।
The temple was built in just five years during the reign of Raja Raja Chola. और ये टेंपल कब, कितने साल लग गए इसे बनने में? पाँच साल तक, पाँच साल में ये तैयार हुआ। और किसकी हुकूमत थी, कौन, किसकी रेन थी उस टाइम? रेन कहते हैं हुकूमत, किसका समय था, ठीक है। तो राजा राजा जो चोला था, राजा राजा इनका नाम ही था, राजा राजा चोला, ये यहाँ के किंग थे, ठीक है। इनके ज़माने में पाँच साल के अंदर ये टेंपल, कौन सा टेंपल? शिखारा, सॉरी कौन सा टेंपल यहाँ पर? बृहदेश्वरा टेंपल, ये यहाँ पर कहाँ पर? शिकारा में, तमिलनाडु के अंदर। और तमिलनाडु कहाँ है हमारा? इंडिया, यानी इंडिया के अंदर तमिलनाडु जो स्टेट है उस स्टेट के अंदर जो शिकारा जगह है वहाँ पर है हमारा बृहदेश्वरा टेंपल। ये पहला ऐसा टेंपल है जो कि ग्रेनाइट से बनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट है हमारा, यहाँ नेक्स्ट चैप्टर है हमारा चैप्टर 16 Part 4 लिखिए, यहाँ पर डेट मेंशन कर दिए। Match the following fairs and festival. Fair तो वैसे हम कहते हैं मेले को, जो जैसे हम नुमाइश जिन्हें कहते हैं, नुमाइश और एग्जीबिशन जिसे कहते हैं, तो फेयर्स कहते हैं मेला लगना, गांव में कहते हैं मेला घूमने गए हैं, ठीक है, तो फेयर होता है मेला। फेस्टिवल त्यौहार। Match the festival and fairs with the state in which they celebrated. अब कुछ फेस्टिवल और फेयर्स के नाम दिए हैं, उनके नाम हमें बताने हैं, उन फेस्टिवल्स के नाम किस स्टेट में कहाँ पर सेलिब्रेट किए जाते हैं, तो हमें उन्हें मैच करने हैं। फेयर्स और फेस्टिवल ये हैं आपके, ये स्टेट्स के नाम हैं, ठीक है। पोंगल कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? पोंगल कहाँ का त्यौहार है, कहाँ मनाया जाता है? ये कहाँ पर मनाया जाता है? तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। सेकंड क्या है हमारा? नौखई। नौखई कहाँ पर मनाया जाता है? छत्तीसगढ़ में। नौखई सेकंड वाला क्या हमारा? नौखई कहाँ मनाया जाता है? छत्तीसगढ़ में, ठीक है। थर्ड क्या है हमारा? बिजू। बिजू जो है ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? त्रिपुरा में, ये त्रिपुरा में मनाया जाता है बिजू। थर्ड फोर्थ है हमारा मेला पार्ट, मेला पथ। तो मेला पथ जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है? मेला पथ, मेला पथ मनाया जाता है जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर में सेलिब्रेट किया जाता है इसे। फिफ्थ है हमारा नमसूंग। नमसूंग कहाँ पर मनाया जाता है? सिक्किम में, ठीक है। कहाँ पर? नमसूंग कहाँ पर मनाया जाता है? पांचवा हमारा सिक्किम में, ठीक है, ए से मिला लिए इसे। फिर है रथ यात्रा, इसमें रथ की यात्रा होती है। सिक्स्थ वाला ये कहाँ पर सेलिब्रेट होता है? मणिपुर में है, ये मणिपुर का त्यौहार है। फिर सेवेंथ है हमारा बोह, बोहक बिहू। बोहक बिहू कहाँ का त्यौहार है? बोहक बिहू है हमारा आसाम का। कहाँ का है बिहू? सुना होगा आपने, कहाँ का है? आसाम का। एट्थ क्या है हमारा? सरस्वती पूजा। सरस्वती पूजा कहाँ पर की जाती है? केरला में की जाती है सरस्वती पूजा। कहाँ पर की जाती है? केरला में, ठीक है। एफ वाला है हमारा। नाइन्थ है हमारा खजुराहो डांस फेस्टिवल। ये एक डांस का फेस्टिवल है, इसमें लोग बाग डांस करते हैं, ठीक है। इसमें सॉन्ग्स चलते हैं, म्यूजिक चलते हैं, उस पर लोग बाग डांस करते हैं। तो ये खजुराहो, खजुराहो जो डांस फेस्टिवल है, डांस का डांस का जो त्यौहार है ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? ये मध्य प्रदेश का त्यौहार है। कहाँ का है? मध्य प्रदेश का। फिर क्या है? चलो लोकू, चलो लोकू भी एक त्यौहार है ये, ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? अरुणाचल प्रदेश का त्यौहार है। और टर्नेटर, ठीक है, टर्नेटर कहाँ का है? ये इलेवेंथ वाला हमारा, ये है हमारा गुजरात का, ये गुजरात में मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पेज ओपन करिए, पेज नंबर 24, 23, ठीक है, पेज नंबर 23। और ये हमारा क्या है? फॉर्मेटिव असेसमेंट यानी एफ ए फर्स्ट, ये आपको खुद ही करना है। ये सारी चीज़ें पीछे अभी पढ़ाई जो है हमने और अब तक जो चैप्टर पीछे पढ़ाए हैं उसका है ये, ठीक है। तो उसमें से आपको याद करके आपको ये फिल कर लिएगा। और नेक्स्ट है हमारा फोबियाज। फोबियाज एक तरह की फोबिया जो है एक तरह का बीमारी होती है, एक तरह की फोबिया जो कहते हैं एक तरह की बीमारी होती है, मेंटली बीमारी होती है, दिमाग से कहते हैं, ठीक है, दिमाग की बीमारी होती है। Part 4 यहाँ पर भी और डेट भी यहाँ पर मेंशन कर दिए। Name the phobias for the following fears. अब ये कुछ फेयर्स हैं, ये कुछ फोबिया कहते हैं डर, किसी चीज़ का डर होना, उस चीज़ का फोबिया होना। तो एक फोबिया एक तरह की बीमारी है जो कि किसी डर की वजह से इंसान के दिल में या दिमाग में बैठ जाती है, ठीक है। तो कुछ फोबियाज के नाम बताने हैं, उनके कुछ फेयर्स, उनके डर के बारे में दिया है। पहला है फेयर ऑफ स्ट्रेंजर, अजनबी से जो डर लगता है लोगों को, उस फोबिया को क्या कहते हैं? जीनोफोबिया। जीनोफोबिया में क्या होता है, जो लोग होते हैं वो अजनबियों से डरते हैं, जो नए लोग होंगे उनके पास नहीं बैठना चाहेंगे, उनसे दूर रहेंगे और उनसे डरेंगे, ठीक है, उन्हें उनसे तक, तकलीफ होगी, मतलब उनसे डरेंगे वो। सेकंड क्या है हमारा फेयर ऑफ मैरिज, मैरिज का, शादी का डर रहता है इसमें, ठीक है, ना ही शादी करना चाहता है ना जाता है, मतलब वो शादी का मैरिज का उसे डर रहता है, डर लगता है उससे, मैरिज के नाम से ही डर लगता है उसे। और यहाँ पर स्ट्रेंजर, अजनबियों से डर लगता है, तो मैरिज के नाम से जिसे डर लगता हो, शादी का डर हो, उसे क्या कहते हैं? गैमोफोबिया। उस बीमारी को क्या कहते हैं, उस फोबिया को? गैमोफोबिया। थर्ड है फेयर ऑफ रेन, इसमें बारिश से डर लगता है, मतलब ना बारिश को देखना चाहेगा, ना मतलब बाहर जाना चाहेगा, बारिश में अंदर ही रहेगा, उसे बहुत ज़्यादा उससे डर लगेगा, फेयर लगेगा, उसे अपने आप को ऐसा अनकंफर्टेबल और अनप्रोटेक्टेड फील होता है, ठीक है, फेयर में यानी फोबियाज में। तो रेन में क्या होता है, फेयर ऑफ रेन में क्या होता है, इसे हम क्या कहते हैं, ombrophobia, O M B R O P H O B I A, ombrophobia. Next है हमारा फेयर ऑफ स्पाइडर, इसमें मकड़ियों से डर लगता है, ठीक है। फोबिया कहते हैं बहुत ज़्यादा ये ख़तरनाक बीमारी होती है, फेयर ऑफ फोबिया जो होती है हमारी, इसमें बहुत ज़्यादा इंसान डर जाता है। तो फेयर ऑफ स्पाइडर, जब मकड़ियों से डर लगता है तो उस फोबिया को हम क्या कहते हैं, एरेक्नोफोबिया। क्या कहते हैं, एरेक्नोफोबिया। फिफ्थ क्या है हमारा, फेयर ऑफ कैट्स, ठीक है, बिल्लियों से इसमें डर लगता है, बिल्लियों का डर रहता है लोगों को, क्या कहते हैं इसे, Ailurophobia, A I L U R O, ailurophobia. Sixth है हमारा छठा, फेयर ऑफ नाइट, इसमें अंधेरे से मतलब नाइट से, रात से डर लगता है। जैसी रात होती है उस आदमी को डर लगना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो फेयर ऑफ नाइट, उसे रात का डर लगता है, तो ये कौन सी है? नॉक्टीफोबिया। सेवेंथ है हमारा फेयर ऑफ ओपन स्पेस और crowd. Fear of open space और क्राउड मतलब जहाँ ज़्यादा भीड़ होगी या बिल्कुल ही खाली जगह होगी, ठीक है, ओपन स्पेस खुली हुई जगह हो या तो फिर बहुत ज़्यादा भीड़ हो, वहाँ पर उसे डर लगता है, तो उस फोबिया को क्या कहते हैं हम? एगोरो, एगोराफोबिया। फेयर ऑफ हाइट मतलब इसमें हाइट से, ऊंचाई से डर लगता है, ये कौन सी है? एक्रोफोबिया। फेयर ऑफ डार्कनेस मतलब अंधेरे से डर लगता है इसमें, ये कौन सी फोबिया है? एक्लियोफोबिया, ठीक है, ये achluophobia. Fear of confine space, confine कहते हैं तंग जगह, मतलब जहाँ पर बिल्कुल जगह कम हो, तंग जगह हो, भीड़ वाली जगह, ठीक है, कस, कसी हुई जगह, मतलब बिल्कुल कन्फाइंड, ठीक है। तो कन्फाइंड स्पेस जहाँ पर बिल्कुल तंग जगह हो, बिल्कुल जैसे मतलब कि बहुत ज़्यादा भीड़ हो, जैसे हम कोई मेले में जाते हैं या कहीं शादी में गए तो ऐसी जगह पर कन्फाइंड स्पेस में क्या होता है, उसे डर लगता है। तो ये कौन सी जगह है, कौन सा फोबिया है? क्लॉस्ट्रोफोबिया। फेयर ऑफ फायर, इसमें आग से डर लगता है उस शख्स को जिसे ये फोबिया होता है, तो उसे किसमें डर, किससे डर लगता है? फायर से, आग से डर लगता है। कौन सा है ये? पायरोफोबिया, ठीक है। फेयर ऑफ चिल्ड्रन, इसमें बच्चों से डर लगता है, क्या है इसमें? पीडियोफोबिया। फेयर ऑफ अगलीनेस, मतलब अगर आप अगलीनेस यानी गंदगी से, जो सामने वाला या आप ही बिल्कुल साफ सुथरा रहना चाहता है इंसान, कोई चीज़ अगली नहीं रहने देता, बिल्कुल अगलीनेस नहीं रहना चाहता, अगलीनेस से डर लगता है इसमें, ठीक है। तो ये अगलीनेस मतलब कुरूपता, ऑकवर्डनेस, गंदगी, ठीक है। तो ये कौन सा है? कैकोफोबिया, ठीक है। फेयर ऑफ अगलीनेस क्या है? कैकोफोबिया। फेयर ऑफ वुमेन, इसमें वुमेन से, औरतों से डर लगता है, क्या है इसका? गाइनोफोबिया। फेयर ऑफ इंजेक्शन, इसमें इंजेक्शन से डर लगता है, इस फोबिया को हम कहते हैं ट्राई ट्राइपेनोफोबिया। फेयर ऑफ स्नेक, इसमें सांपों से डर लगता है, इसे क्या कहते हैं? ऑफी, सॉरी यहाँ पर आपको दिख रहा है अब। फेयर ऑफ चिल्ड्रन क्या है? Pedophobia. Fear of ugliness cacophobia. Fear of women gynophobia. Fear of injection, इसमें इंजेक्शन से डर लगता है, इसे हम क्या कहते हैं? ट्राइपेनोफोबिया। फेयर ऑफ स्नेक यानी जिसे सांप से डर लगता हो उसे कौन सा फोबिया होता है? ओफीडियोफोबिया। सांप से ये डर लगता मतलब ये नहीं कि जो सब डरते हो, स्नेक से डर लगता मतलब वो मतलब उसे हमेशा ऐसा लगेगा कि कहीं स्नेक ना आ जाए, मतलब उसके दिल में एक तरह का डर बैठ जाता है, ठीक है। तो उसे हम क्या कहते हैं? Ophidiophobia. Fear of failure, fail होने का डर, किसी भी काम में फेल होने का डर, हर वक्त उसके दिमाग में ही रहता है कहीं मैं इसमें फेल ना हो जाऊं, कहीं मैं ये काम करने जा रहा हूँ मेरा ये काम बिगड़ ना जाए, ठीक है। उसके अंदर फेलियर होने का, फेल होने का डर रहता है, तो वो कौन सा फोबिया है? एटिकी, एटिचीफोबिया, ठीक है। फेयर ऑफ नंबर्स, इसमें नंबर्स का डर होता है, इसे क्या कहते हैं? अरिथमोफोबिया। फेयर ऑफ वाटर, इसमें पानी से डर लगता है, पानी से इंसान दूर भागता है, ठीक है, तो पानी से इसमें डर लगता है, इसे हम क्या कहते हैं? एक्वाफोबिया। क्या कहते हैं हम इसे? एक्वाफोबिया। ठीक है, नेक्स्ट क्या है हमारा? फेयर ऑफ बीइंग अलोन, अकेले रहने पर डर लगता है। इंसान जो है चाहता है उसके साथ कोई ना कोई रहे, वो अकेले रहने से डरता है, तो ऐसे फोबिया को हम कहते हैं ऑटोफोबिया। ठीक है, तो ये सारे यहाँ पर आप फोबियाज़ के नाम लिख लिए और इन्हें अच्छे से याद भी कर लिए, प्रिपेयर कर लिए। ठीक है, आपका यहाँ पी एफ एस का कोर्स कंप्लीट हो गया, P F S course completed लिख दिए और यहाँ पर भी यही सेम डेट लिख दिएगा जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी। ठीक है, उस दिन की यहाँ पर डेट मेंशन कर दिए। तो यहाँ पर आपका ये pps का कोर्स कंप्लीट हो गया जीके का हमारा। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम।